फाइनली एनिमल का ट्रेलर रिलीज हो चुका है और भाई साब ये हमारी सारी हाइपर डिलिवर करता है जो कि हमने इससे एक्सपेक्ट भी की थी ट्रेलर को देखकर पता लग रहा है कि मूवी की फंडमेंटल स्टोरी होगी बाप और बेटी किस्ट कहानी जहां रनबीर कपूर का किरेक्टर किसी भी हद तक जा सकता है अपने बाप की वैलिडेशन के लिए बॉलिवुड में मा बेटी की कहानिया तो बहुत है पर बाप बेटी की कहानी वो भी खून से भरी हुई देखकर काफी मज़ा आने वाला है जो लोग संदी प्रेडी वांगा सर को जानते हैं उन्हें पता होगा कि वो अपनी मूवीज में रियल और रो इमोशन दिखाना पसंद करते हैं और यहां ट्रेलर में भी हमें इसकी काफी जलकियां देखने को मिली हैं जैसे बहस बाजी में रश्मिका का गला पकड़ लेना, मरे हुए आदमी पर गोली चलाना और भी बहुत सारे शोट्स जो की मूवी के हीरो के मेनियक पर्सनेलिटी को काफी अच्छे से दिखाते हैं रनवीर का करेक्टर अपने फादर से इतना उपसेस्ट है कि वो उनकी वैलिडेशन के लिए किसी भी लिमिट को क्रोस कर सकता है उतका करेक्टर साइकोलोजी के लिए खिसका हुआ है और यही पर्सनेलिटी वो अपने रेज, अपने एंगर से बाहर लाता है एक बात जो और साफ पता चल रही है कि रनवीर के करेक्टर को अपने पापा से बच्पन में प्यार नहीं मिला जो कि रनवीर को ट्रॉमेटाइज कर देता है जिस कारण उसके अंदर अब कोई मौत, खून, किसी चीज का डर बाकी नहीं है और वो लड़ने के लिए हमेशा टयार रहता है इसके इलावा मूवी में हमें रश्मी का और रनवीर के करेक्टर्स की लव लाइफ का भी हिंट मिला है जहां इनका रिलेशन सिप भी कवीर सिंग की तरह ही है जहां डीव डाउन इन्हें पता है ये दोनों एक दूसरे के लिए टॉक्सिक हैं पर ये एक पता दिया है कि उनकी मूवी में जबरदस्ती का सिर्फ एक्षन ये नहीं बलकि एक ग्रिपिंग स्टोरी भी होगी अब ये सब को पता चल गया है कि मूवी को एडल्ट रेटिंग मिली है और ट्रेलर्स में भी ये पता चल रहा है कि मूवी में काफी ब्लडशेट होने वाला है काफी वाइलेंस होगा पर ये सब होगा उसकी लेयर्ट स्टोरी टैलिंग के कारण बात करें में विलन लॉर्ड बोवी द्यॉल की तो फिर एक बार हमें उनके करेक्टर के बारे में कुछ नहीं बताया गया लेकिन बोवी की स्क्रीन प्रेजंस टॉप नौच लग रही ह टीजर में भी हाईप बोवी को ही ज़ादा मिली थी और यहां भी वो लास्ट में रनवे पर जो शोट्स है उनके के एरौंड हाईप बिल्ड नेक्स लेवल पर कर देते हैं मैं वेट नहीं कर सकता कि वांग सर ने उनने क्या सूपर विलन क्रीट किया है जो कि बानलर के करे है वो ब्यूटिफुली और क्रेजी दिखता है इसके साथ ये भी कन्फर्म हो गया है कि मूवी का रंटाइम तीन गंटे 21 मिनट के अराउंड है तो उमीद लगा सकते हैं जैसा संदीप ने प्रोमिस किया था ये मूवी उतनी ही वॉयलेंट और रो होगी मूवी के विज्वल्स और एक्शन सेट पीसीज एक काफी ही वॉयलेंट और ब्लड़ी एक्शन को प्रोमिस करते हैं और ये मूवी का स्टार्टिंग से सेलिंग पॉइंट रहा है और चाहे एली वाला एक्शन सीन सो या फिर बोबी और रनवीर की फाइट या ये गैटलिंग गन वाला सीक्वेंस मूवी का एक्शन शांदार होने वाला है इसके अलावा ट्रेलर की शुरुवात में हमें टाइटल अनॉंस्मेंट वाला सौंग भी सुनने को मिलता है जिसे सुनकर मुझे गूसबंस आ गये थे और इस म्यूजिक को थेटर में सुनने क का एक्सपिरियंस शांदार ही होगा वहीं हमें यहां पर बीप्रा की आवाज में भी एक गाना सुनाई दिया जो कि मूवी के इमोशनल साइड को काफी ब्यूटिफिली कॉम्प्लिमेंट करता है वांगा सर म्यूजिक को स्क्रीन प्ले के साथ काफी अच्छे से इंटिग् लग रहा है कि ये एक रिवेंज डिवेंज स्टोरी होगी पर वो सर्फ इसकी एक लेयर होगी और अभी भी हमें स्टोरी के मारे में कुछ इतना स्पेशल नहीं पता है ट्रेलर को लेकर जो मेरी एक लोती कंप्लेंट है वो है रश्मिका मंदाना की हिंदी मुझे दो तिन बार सुनना पड़ा ध्यान से जब मुझे उनका डायलोग समझ माया वरना बाकी का ट्रेलर शांदार था ओवरॉल ट्रेलर मूवी को लेकर हाइप बनाता है और अब इंतजार है एक दिसंबर का जब हम रनवीर के विश्वरूप को थेटर में विटनेस कर पाएंगे और द झाल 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 झाल